प्यारे बच्चों, आज हम नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है Raza trip to Pakistan. आपको पता है कि पाकिस्तान हमारे मुल्क का नाम है और पाकिस्तान जो है वो 1947 में वजूद में आया। हमने पाकिस्तान बनाते हुए एक नारा लगाया था, पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। आपको इसका Urdu में मतलब पता है? चले मैं आपको बताती हूँ। ये ए, हमारा पहला कलमा भी है और इसका Urdu में तर्जुमा है अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। प्यारे बच्चों, ये हमने अल्लाह से वादा किया था, अगर हम दुनिया में तरक्की करना चाहते हैं तो हमें इसी कलमे की तरफ वापस पलटना होगा। अल्लाह और उसके नबी से मोहब्बत करें, अल्लाह से दुआएं मांगें और इसका मोहब्बत का कैसे पता चलेगा अल्लाह को कौन कौन सी चीज़ें पसंद हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे उन बातों पे अमल किया। तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप अल्लाह की किताब तर्जुमे से पढ़ें और अल्लाह के रसूल के बताए हुए तरीके पर अमल करें। Holding his father's hand tightly, Raza walked towards the exit of the airport. Holding कहते हैं पकड़ने को, टाइटली मजबूती से, टूवर्ड्स की तरफ, एग्जिट बाहर निकलने के रास्ते को एग्जिट कहते हैं, और एयरपोर्ट वो जगह होती है जहाँ पे हवाई जहाज़ लैंड करते हैं। लोग बाहर के मुल्कों से हवाई जहाज़ के ऊपर बैठ के आते हैं और एयरपोर्ट से अपनी इमिग्रेशन करवा के बाहर निकलते हैं। इसका अगर हम Urdu Urdu तर्जमा देखें तो इस तरह से आएगा, अपने वालिद का हाथ मजबूती से पकड़कर रज़ा हवाई अड्डे से बाहर निकलने की तरफ चल पड़ा। This was the first time he was visiting Pakistan in eight years. First time पहली दफ़ा, विजिटिंग सैर करना, मुलाकात के लिए आना, और एट इयर्स आठ सालों में। अगर हम इस जुमले का बामुहावरा तर्जुमा करें तो यूँ आएगा, ये आठ सालों में पहली बार पाकिस्तान सैर करने आया था, यानी रज़ा, जो हम स्टोरी पढ़ रहे हैं।
When he was a young child, his family had shifted to Saudi Arabia. आपको पता है कि सऊदी अरेबिया जो है वो मुल्क है जहाँ पे मक्का और मदीना है। मक्का में खाना काबा है और मदीना में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक है। यंग छोटा, चाइल्ड बच्चा, फैमिली ख़ानदान या कुंबा को कहते हैं, शिफ्टेड मुंतकिल होना। तो अगर हम इसका बा मुहावरा तर्जमा देखें तो कुछ आएगा, जब वो छोटा बच्चा था उसका कुंबा सऊदी अरब मुंतकिल हो गया था। Now he finally had the chance to see the country where he had been born. Now अब, फाइनली बिलाखिर, चांस मौका, टू सी देखना, वेयर जहाँ पे, आ, मुल्क वतन को कंट्री कहते हैं और वेयर जहाँ। अगर हम इसका बा मुहावरा तर्जुमा करें तो कुछ यूँ आएगा, अब उसे बिलाखिर इस मुल्क को देखने का मौका मिला जहाँ वो पैदा हुआ था। तो हमने पहले एक एक लफ्ज़ का Urdu तर्जुमा देखा और अब हम इसको बा मुहावरा लिखेंगे। रज़ा फेल्ट एक्साइटेड। फेल्ट का मतलब होता है महसूस करना, एक्साइटेड पुरजोश, यानी वो बहुत अपने अंदर जोश महसूस कर रहा था कि वो पाकिस्तान जा रहा है। रज़ा ने जोश महसूस किया। At the same time he felt little scared to meet his uncle, aunt and cousins. Same उसी टाइम वक्त, उसी टाइम, फेल्ट महसूस करना, लिटल थोड़ा सा, स्केर्ड खौफजदा या घबराहट महसूस करना, मीट मिलना, अंकल चचा या मामू को कहते हैं, आंट खाला को कहते हैं और चचा के बच्चे जो हैं वो कज़न्स कहलाते हैं, चचा खाला मामू के बच्चे। इसी दौरान उसे अपने चचा खाला और चचा ज़ाद भाइयों से मिलने में थोड़ा सा खौफ महसूस हुआ। Would they like him? उसको ही क्यों घबराहट महसूस हो रही थी? वो सोच रहा था कि क्या वो उसे पसंद करेंगे, उसके चचा मामू खाला और उनके बच्चे।
Would he feel welcome in this foreign land? क्या वो फील महसूस करना, वेलकम खुश आमदेद, फॉरेन गैर मुल्की और लैंड ज़मीन, क्या वो इस गैर मुल्की सर ज़मीन में खुश आमदेद महसूस करेगा? क्योंकि वो बचपन से सऊदी अरब चला गया था, तो अब वो पाकिस्तान में अपने आप को गैर मुल्की महसूस कर रहा था, तो उसे ये थोड़ा सा खौफ था कि क्या लोग उसका इस्तकबाल अच्छे तरीके से करें। Would he understand the culture? Understand समझना और कल्चर कहते हैं तहज़ीब को, यानी उठना बैठना खाना पीना। क्या वो जहाँ मिलने आ रहा है तो क्या वो इन लोगों की तहज़ीब को समझ सकेगा? क्या वो तहज़ीब को समझेगा? ये उसके खौफ और घबराहट की वजह। तो प्यारे बच्चों, आज हमने पहला पैराग्राफ किया। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक और शेयर करें।